नमस्कार साथियों, आज जो मनोवैज्ञानिक मैं आपके लिए लेके आया हूं वो हैं व्यवहारवादी बिहेवियरिस्ट Clark Hull. चलिए शुरू करते हैं। Clark Hull, जिनका जन्म 24 मई 1884 को अमेरिका में है, तो ये एक American Psychologist हैं जिनका मुख्य काम हम drive reduction theory, behaviourism, research on hypnosis and human motivation के ऊपर देखेंगे। अमेरिकन मनोवैज्ञानिक जिन्होंने प्रणोद ह्रास सिद्धांत, व्यवहारवाद, सम्मोहन और मानव अभिप्रेरणा पर शोध किए के लिए जाने जाते हैं ये। इसके अलावा जो विभिन्न संज्ञानवादी थे या फिर जो नवव्यवहारवादी थे उनके साथ डिबेट के लिए भी ये जाने जाते हैं। जैसे इस, इनकी जो Tolman के साथ डिबेट थी Behaviorism के ऊपर, व्यवहारवाद के बाद जो इनकी परिचर्चा थी, बहस थी Tolman के साथ, वो बहुत प्रसिद्ध रही। इनकी teaching में बहुत सारे जो नियो साइकोलॉजिस्ट हैं, इनको कई बारी नियो बिहेवियरिस्ट हैं, जिनको कई बारी नियो हलियंस भी कहा जाता है, नव हलवादी भी कहा जाता है, तो उसमें प्रमुख नाम आते हैं Kenneth Spence का, जिन्होंने स्पेंस ने कैरेट थ्योरी दी, carrot and stick and carrot theory दी, या फिर मिलर का हम देखते हैं, या बंदूरा जो कि सामाजिक सिद्धांत के लिए बहुत फेमस हुए, मिलर जो कि संज्ञान सिद्धांतों के लिए बहुत फेमस हुए, ये इनके स्टूडेंट्स हैं। 2002 के अगर हम most influential psychologist of the twenty century की लिस्ट की बात करते हैं तो उसमें 21वें पायदान पे हम Hull को पाते हैं प्रसिद्धि के मामले में और सिद्धांतों के मामले में। तो ट्वेंटी फर्स्ट रैंकिंग हमें देखने को मिली प्रख्यात मनोवैज्ञानिकों की सूची में Hull की। इनके प्रमुख सिद्धांतों के ऊपर हम बात करें, प्रमुख कार्यों के ऊपर बात करें तो Drive Reduction Theory, जिसमें Principles of Behavior भी हम देखते हैं, फिर Mathematico-Deductive Theory of Rote Learning, और फिर Hypnosis के ऊपर इनका सम्मोहन के एम्पेरिकल स्टडी के ऊपर, प्रयोग सिद्ध अध्ययन के ऊपर इनका काम जो है वो प्रमुख रहा। तो इन्होंने Drive Reduction Theory में एक फॉर्मूला ऑफ Behaviorism दिया, जैसे देखते हैं हम एक एक करके। तो प्रणोद ह्रास सिद्धांत या Principles of Behavior की जब हम बात करते हैं तो 1943 की बुक में उन्होंने ये सूत्र दिया, S C R is equal to S H R into D into V into K. ये बहुत फेमस फॉर्मूला रहा Principles of Behavior में। अगर इस फॉर्मूले की बात करें तो ये बात करते हैं कि एक्साइटरी पोटेंशियल, कितनी उत्तेजना होगी किसी काम को करने की, यानी अभिप्रेरणा कितनी हो सकती है किसी कार्य को करने की। दो तरह से इसको हम देख सकते हैं, उत्तेजना के रूप में या कार्य करने की अभिप्रेरणा के रूप में। तो उसे वो कहते हैं एस ई आर।
that is the excitatory potential, अभिप्रेरणा के लिए कितनी क्षमता है, उत्तेजक क्षमता या अभिप्रेरणा क्षमता, यानी कितनी संभावना है कि एस के प्रति कोई जीव प्रतिक्रिया उत्पादन करेगा। What is the likelihood that organism will certainly produce the response towards the stimulus। इसके लिए वो चार चीजों को कारक मानते हैं जिसका उत्पादन है ये अभिप्रेरणा या उत्तेजना। फर्स्ट हैबिट स्ट्रेंथ, शक्ति, आदत की कितनी शक्ति है, यानी कितनी बारी आपने हैबिचुएशन किया है थ्रू कंडीशनिंग, अनुबंधन के द्वारा उस उत्पादन की कितनी आदत पड़ चुकी है। दूसरा डी Drive स्ट्रेंथ, यानी जो प्रणोद है वो कितनी शक्ति रखता है उस उत्पादन के लिए, उस प्रतिक्रिया के लिए। फिर हम देखेंगे तो वी स्टिमुलस इंटेंसिटी, उत्तेजना की, उद्दीपक की कितनी तीव्रता है। और फिर के इंसेंटिव, प्रोत्साहन कितना मिला है उस उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया करने का। इसी फॉर्मूले के कंसेप्ट को इन्होंने Drive Reduction Theory कहा या ड्राइव स्टिमुलस रिडक्शन कहा, प्रणोद ह्रास या प्रणोद उद्दीपक ह्रास सिद्धांत कहा। नेक्स्ट इसमें फिर इन्होंने एप्टीट्यूड टेस्टिंग के ऊपर काम करा, अभिवृत्ति परीक्षण के ऊपर काम किया। बुक इनकी सबसे शुरुआती कामों में हम देखेंगे तो एप्टीट्यूड टेस्टिंग 1988 में इनकी बुक, 1928 में इनकी बुक पब्लिश हुई, 1928 में ये बुक पब्लिश होते हुए देखते हैं, जिसमें इन्होंने वैलिडिटी के ऊपर काम किया, वैधता के ऊपर काम किया, और फिर स्केल स्कोर्स कैसे बनेंगे एप्टीट्यूड टेस्ट में, इसके ऊपर काम किया। और फिर उन्होंने अपना एक टेस्ट भी प्रोड्यूस किया जिसको हम कहते हैं Wisconsin Lathe test. Wisconsin Lathe test जो है ये इनका एप्टीट्यूड टेस्ट यानी अभिवृत्ति परीक्षण है Clark Hull का। फिर hypnosis के ऊपर इन्होंने जो काम किया तो पहला एम्पेरिकल स्टडी था। इससे पहले hypnosis सम्मोहन करने की जो हम बात करते हैं उसके ऊपर मनोवैज्ञानिक बात करते थे, लेकिन कोई एम्पेरिकल स्टडी नहीं थी अवेलेबल। तो अलग अलग भ्रांतियां फैली हुई थी मनोविज्ञान में सामान्य लोगों के बीच में कि लोगों को सम्मोहित किया जा सकता है, कैसे किया जा सकता है, क्यों किया जा सकता है। तो इसके ऊपर hypnosis एंड सजेस्टिबिलिटी 1933 में इनका रिसर्च आया, जिसमें इन्होंने स्टैटिस्टिकल एंड एक्सपेरिमेंटल एनालिसिस किया इस फेनोमेना का। इस गोचर का एक गहन अध्ययन सांख्यिकी और प्रयोगात्मक विश्लेषण द्वारा इन्होंने किया। और इसका फिर इन्होंने बताया कि hypnosis नींद नहीं है, कैसे हम hypnosis के माध्यम से सजेस्टिबिलिटी करते हैं, लोगों को सुझाव देते हैं और वो कर लेते हैं उस काम को। इसको इन्होंने hypnosis के तौर पर, सम्मोहन के तौर पर प्रस्तुत किया और नींद से संबंधित न बनाकर एक एक स्टैंड जो हम कहते हैं ट्रांस में चला जाता है व्यक्ति जब सम्मोहित होता है, एक इस तरह से भाव में चला जाता है कि जैसे वो बंधा हुआ दिखेगा, वैसा ना कहकर उन्होंने सजेस्टिबिलिटी कहा। जैसे उन्होंने एक बात करी कि एक एडवर्टाइजमेंट, एक आप जब प्रचार देखते हैं, कोई प्रचार कर रहा होता है और उस प्रचार के बाद उस सामान को खरीदने के लिए आप तैयार हो जाते हैं, तो ये भी एक तरह का सम्मोहन है, ये भी तरह की एक hypnosis है। और इसीलिए hypnosis में आप देखेंगे कि जो फॉर्मूला, जो पॉपुलर पर्सनालिटीज होती हैं, जैसे हीरो हीरोइन एक्टर एक्ट्रेसेस होते हैं या फिर स्पोर्ट्स पर्सनालिटीज होती हैं, वो जब किसी सामान को खरीदने के लिए कहती हैं और हम उसके ऊपर विश्वास कर लेते हैं, तो ये विश्वास जो है ये एक hypnosis है, ये एक सम्मोहन है। इस तरह का उन्होंने साइंटिफिक जो एक एम्पेरिकल स्टडी है उस चीज को दिया और उन्होंने बताया कि सम्मोहन हमें किस तरह से सजेस्टिबिलिटी देता है, सुझाव की एक प्रवृत्ति देता है। नेक्स्ट फिर हम बात करते हैं रोट learning की, रटने या याद करने के गणितीय निगमन सिद्धांत, Mathematico-Deductive Theory दी इन्होंने कि Behaviorism में रटना कैसे एक हमारे पास रोट learning एक मैथमेटिकल डिडक्टिव हमारा थ्योरी है, हमारा प्रोसेस है, कैसे एक गणितीय निगमन प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हम रटते हैं या याद करते हैं। इसमें बहुत सारे कोवर्कर के साथ इन्होंने काम किया। Both mathematical and verbal forms में इन्होंने अपनी फाइंडिंग दी, गणितीय और मौखिक दोनों स्वरूपों में इन्होंने अपने विचार बताए। हल का मानना था कि जो मनोविज्ञान के अपने मात्रात्मक नियम होते हैं जिनको गणितीय समीकरणों में व्यक्त किया जा सकता है। Psychology has its own quantitative laws that can be stated in mathematical equation। और इसी को फिर उन्होंने आगे कंसीडर करते हुए हमें Drive Reduction Theory दी, जिसका मैथमेटिकल फॉर्मूला दिया इन्होंने। नेक्स्ट फिर हम इसमें देखेंगे तो इसको उन्होंने फिर फर्दर डेवलप किया अपनी बुक Principles of Behavior में, जिसमें हमने देखा उन्होंने Drive Reduction Theory को दिया, उत्तेजना प्रतिक्रिया जो स्टिमुलस रिस्पॉन्स है इसके ऊपर इन्होंने अमाउंट ऑफ रीइंफोर्समेंट कितना चाहिए होगा, सुदृढ़ीकरण की मात्रा कितनी चाहिए होगी, इन सब चीजों के ऊपर उन्होंने साइंटिफिकली मैथमेटिकल फॉर्मूला दिया। इन्होंने एक वैज्ञानिक गणितीय सूत्र देने की बात करी। तो उन्होंने इसमें जो इस बुक में थ्योरेटिकल मेथोडोलॉजी बताई है, एक प्रयोगात्मक विधियों की कैसे एक हमारे पास वैज्ञानिक सैद्धांतिक पद्धति हो सकती है, इसको बताया है इन्होंने। और फिर इन्होंने रोट learning का एक डिडक्टिव थ्योरेटिकल सिस्टम बताया है, रटने का एक विस्तृत निगमनात्मक सैद्धांतिक प्रणाली बताई है जिसके माध्यम से रटने को व्यवहारवाद में समझा जा सकता है। पुस्तकें जो इन्होंने दी और जिसको हमने अभी वर्क में भी देखा, 1928 में एप्टीट्यूड टेस्टिंग अभिवृत्ति परीक्षण, 1933 में hypnosis एंड सजेस्टिबिलिटी, आज हमने देखा सम्मोहन और इसके हिसाब से सुझाव कैसे दिया जा सकता है। फिर हम देखेंगे अलग-अलग मनोवैज्ञानिक साथियों के साथ इन्होंने काम करते हुए, फिर Mathematico-Deductive Theory दी जो कि Hull, Hovland, Ross, Hall, Perkins, Fitch छह मनोवैज्ञानिकों का काम है जो 1940 में आई। फिर 1943 में Principles of Behavior जिन्होंने जिसमें इन्होंने Drive Reduction Theory दी। 1992 में हिस्ट्री ऑफ साइकोलॉजी एक ऑटोबायोग्राफी लिखी इन्होंने, जिसके ऊपर इन्होंने बहुत सारे साइकोलॉजिकल कंटेम्प्रेरी जितनी भी चीजें थी उसको कलेक्ट किया। और फिर उन्नीस सौ बावन में इनकी Behaviorism के ऊपर बिहेवियर सिस्टम एक बुक आई जो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म के Behaviorism को बताती है। और फिर इसी के कंटिन्यूएशन में असेंशियल्स ऑफ बिहेवियर, Behaviorism की एक और बुक 1959 में आती है। तो साथियों, उम्मीद करता हूं कि जो व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक Clark Hull हैं, बिहेवियरिस्ट psychologist Clark Hull हैं, उनके बारे में आपको बहुत सी रोचक जानकारियां पता चली होंगी। ये एक छोटा सा प्रयास है विभिन्न मनोवैज्ञानिकों और शिक्षाविदों को जानने का। It is a small effort to understand, to know the psychologist and educationist. जो लोग इस वीडियो को देख रहे थे उन सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं साथियों, नमस्कार।